तो आज मैं रिसेंटली रिलीज हुई हॉरर कॉमेडी फिल्म Freaky को एक्सप्लेन करूंगा। इस फिल्म की आईएमडीबी रेटिंग है 6.5 स्टार्स आउट ऑफ 10 और इसे डायरेक्ट किया है क्रिस्टोफर लैंडन ने। इन्होंने ही हैप्पी डेथ डे जैसी हिट हॉरर कॉमेडी बनाई थी एंड ये फिल्म भी उसी की तरह एक बढ़िया मूवी है। ये Freaky फ्राइडे नाम की एक नॉवल से इंस्पायर्ड है and it's an interesting movie. और दोस्तों हमारे नए चैनल यानी कि प्लॉट सीरीज पर एक और नई वीडियो आ गई है जिसका नाम है सी बिस्किट, जो कि एक ट्रू स्टोरी पर बेस्ड है। बहुत ही इंटरेस्टिंग फिल्म है, जाकर जरूर देखना। Link is in the description. और हाल ही में मैंने The Binding movie को एक्सप्लेन किया है जो कि एक इटालियन हॉरर है। काफी बढ़िया मूवी है, तो आप उसको जाकर जरूर देखना। Link is in the description. तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। तो मूवी की शुरुआत होती है वेडनेसडे द इलेवेंथ को, जहां पर हम चार टीनेजर्स जिनी, फिल, सैंड्रा और टिम को जिनी के घर पर ड्रिंक्स पीते हुए देख पाते हैं। वो लोग एक famous serial killer Blissfield Butcher के बारे में बात करते हैं जो अपेरेंटली 1970 से क्राइम कर रहा होता है। अब तभी टिम और सैंड्रा घर के अंदर वाइन बॉटल लेने जाते हैं, जहां पर टिम को जिनी के डैड का आर्ट कलेक्शन दिखता है। उनके पास में बहुत ही सारे क्रीपी कलेक्शंस थे, जिसमें लडोला नाम के एक डैगर को टिम क्लोजली ऑब्जर्व करता है। बाद में वो वाइन बॉटल लेने के लिए नीचे बेसमेंट के अंदर जाता है, लेकिन तभी serial killer Blissfield Butcher वहां पर आकर उसके गले में एक बॉटल को तोड़कर मार डालता है और उसके बाद में वो सैंड्रा को भी टॉयलेट में मार डालता है। जिनी और फिल बाहर हुकअप कर रहे थे, जहां पर बुचर आकर अब फिल के सर में टूटे हुए टेनिस रैकेट को डाल देता है, जिससे उसकी वहीं ऑन द स्पॉट मौत हो जाती है। जिनी चिल्लाकर और डरकर घर में छुप जाती है, पर फिर भी बुचर वहां पर आकर उसे भी मार डालता है। उसकी बॉडी को वो वॉल पर लटकाकर उस लडोला डैगर को लेकर भाग जाता है। अब घर के अंदर जिनी के पेरेंट्स आते हैं जो कि ये भयानक नज़ारा देखकर डर जाते हैं। अब नेक्स्ट डे यानी कि थर्सडे द ट्वेल्थ को एक टीनेजर गर्ल मिली कैसलर अपने बेड पर सोकर उठती है। वो अपनी माँ कोरल और ओल्डर सिस्टर शार्लिन के साथ में रहती थी, जो कि एक पुलिस ऑफिसर थी। मिली के डैड को गुजरे हुए एक साल हो गया था, जिससे इनके रिश्ते में खटास आ गई थी। खैर मिली अब अपने हाई स्कूल में जाती है, जहां पर उसके फ्रेंड्स जॉश और नाइला थे। ये दोनों आने वाले होम कमिंग डांस के लिए काफी एक्साइटेड थे। मिली ये कहती है कि वो डांस के लिए नहीं आ सकती, एज इन उसे अपनी मॉम के साथ में कुछ काम है। मिली एक ब्यूटीफुल गर्ल थी जो कि अपने कम सेल्फ एस्टीम एंड सैडनेस के चलते एक्सप्रेसिव नहीं थी। अपने डैड की डेथ के बाद उसने खुद को आइसोलेट कर लिया था। खैर मिली को स्कूल की एक पॉपुलर गर्ल राइलर बुली करती है। एक वुड शॉप क्लास के अंदर टीचर मिस्टर बर्नार्डी मिली को उसका प्रेजेंटेशन देने के लिए कहते हैं, जिसके लिए मिली अभी रेडी नहीं थी। मिस्टर बर्नार्डी मिली को क्लास के सामने ही ह्यूमिलेट करते हैं, जिससे मिली को बहुत बुरा लगता है, क्योंकि उस क्लास में उसका क्रश बुकर भी था।
अब सभी बच्चों के मोबाइल पर जिनी के मर्डर का न्यूज़ फ्लैश होता है, जिसके चलते राइलर ने इस पर एक फेक कंडोलेंस इंस्टा वीडियो भी बनाया था, जिस पर जॉश एक फनी कमेंट करता है। एंड या यहाँ पर जॉश एक गे होता है। मिली स्कूल की फुटबॉल टीम बीवर्स की मैस्कॉट थी, तो रात में हो रहे गेम में वो मैस्कॉट डांस करती है। क्योंकि टीम हार रही थी इसलिए एक प्लेयर अपसेट होकर उस पर सोडा कैन फेंक देता है, जिससे वो काफी ज्यादा अपसेट हो जाती है। गेम के बाद मिली जॉश और नाइला के साथ में एक सीक्रेट हैंडशेक करके उन्हें बाय कहती है। अब वो अपनी माँ का वेट करने लगती है, एज इन वो उसको पिकअप करने आने वाली थी, पर वो ड्रिंक करके पास आउट हो गई थी, जिसके चलते उसकी सिस्टर शार्लिन उसको वहां पर लेने आने वाली थी। अब जब मिली वहां पर वेट कर रही थी तब स्टेडियम की लाइट्स अपने आप ऑफ हो जाती हैं और हमें वो बुचर फिर से दिखाई देता है। ये बुचर अब मिली पर हमला करने आता है, उसे गिराकर उस पर लडोला डैगर दागने लगता है। तभी अचानक से इन दोनों के नीचे की जमीन एक एंशियंट साइट में कन्वर्ट हो जाती है, जो कि किसी सेक्रीफाइस वाली साइट की तरह लग रही थी। अब बुचर जैसे ही मिली के लेफ्ट शोल्डर पर डैगर डालता है, उसके लेफ्ट शोल्डर पर भी दर्द होने लगता है, यानी कि यहाँ पर बुचर को भी पेन होता है। बट तभी वहां पर शार्लिन आकर बुचर पर गोली चलाने लगती है और वो वहां से भागने में कामयाब हो जाता है। शार्लिन अपनी सिस्टर को घर पर लेकर आती है, पर यहाँ पर मिली नॉर्मल नहीं थी। असल में यहाँ पर हुआ ये था कि मिली और बुचर की बॉडी स्विच हो गई थी। बुचर की बॉडी के अंदर मिली की सोल थी और कॉन्शियसनेस थी, और मिली की बॉडी के अंदर बुचर की सोल और कॉन्शियसनेस। तो अब इस पॉइंट से मैं जब भी बुचर कहूंगा तो आपको मिली की बॉडी देखने को मिलेगी, और जब मिली की बात आएगी तो हमको बुचर की बॉडी देखने को मिलेगी। तो कंफ्यूज ना होना, ध्यान से सुनना। बुचर अब खुद को मिली की बॉडी में पाता है। वो क्लियरली कंफ्यूज था, पर वो पैनिक बिल्कुल भी नहीं करता। अपनी नई बॉडी और घर के अंदर एडजस्ट होने लगता है। दूसरी तरफ मिली अब बुचर की बॉडी में उठती है और वो बहुत ही ज्यादा पैनिक करने लगती है। वो डरते हुए और घबराते हुए अपने स्कूल की तरफ जाने लगती है। शार्लिन ने बुचर की लेटेस्ट इमेज को लोकल न्यूज में पब्लिश कर दिया था, इसलिए सभी लोग बुचर के अंदर मिली को देखकर भागने लगते हैं और पुलिस को फोन करने लगते हैं, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि वो बुचर है। बुचर अब मिली के तड़कते भड़कते कपड़ों को पहनकर स्कूल में आ जाता है और रायलर उसे भी फेक हमदर्दी जताते हुए अपनी इंस्टा के लिए एक सेल्फी लेने लगती है। बुचर अब रायलर को अकेले में लॉकर रूम में मिलने के लिए कहता है। मिली अपने हाई स्कूल में छुप जाती है और वहां पर एक शावर लेने लगती है। मिली को शावर लेते टाइम रायलर देख लेती है और उसे बुचर समझकर पैनिक में भागने लगती है। ये बात वो अब असली बुचर को भी बताती है, जो बेसिकली एक साइकोपैथ था। वो रायलर को फ्रीजर में बंद करके चला जाता है। जब मिली नहाकर बाहर आती है तो फ्रीजर का अलार्म बीप कर रहा था। जैसे ही मिली फ्रीजर ओपन करती है तो रायलर की बॉडी नीचे गिर जाती है और उसके टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। बुचर अब वुड शॉप क्लास में जाता है, जहां पर मिस्टर बर्नार्डी फिर से उसे मिली समझकर सबके सामने इंसल्ट करने लगते हैं। अब मिली जॉश और नाइला से मिलने जाती है, पर जैसे ही वो उसे देखते हैं वो डर कर भागने लगते हैं। मिली भी अब उनका पीछा करती है। स्कूल किचन में ये दोनों ही मिली पर हाथ में आए सारी चीजों को फेंकने लगते हैं। कुछ देर की आपसी फाइटिंग के बाद में मिली अपना मैस्कॉट डांस कर कर दिखाती है। वो उनके सारे सवालों का सही जवाब देती है, जिसका आंसर सिर्फ और सिर्फ मिली को पता था।
वो अब अपना सीक्रेट हैंडशेक भी परफेक्टली करती है, जिससे जॉश और नायला को यकीन हो जाता है कि बुचर ही मिली है। मिली अब उन दोनों को डैगर के बारे में बताती है, जिसके बारे में जॉश गूगल करके इंफॉर्मेशन हासिल करता है। नेट से उसको डैगर का एक इमेज मिलता है जिसमें स्पेनिश में कुछ लिखा हुआ था। ये दोनों ही अब अपनी स्पेनिश टीचर से ट्रांसलेशन करवाते हैं, जहां पर टीचर ये कहती है कि यदि सेक्रीफाइस सक्सेसफुल नहीं हुआ तो बॉडी के अंदर जो सोल्स होती हैं वो आपस में स्विच हो जाती हैं, और अगर उस चीज को 24 आवर्स में रीस्विच नहीं किया गया तो वो ओरिजिनल स्विच परमानेंट हो जाएगा। यानी कि मिली की सोल के पास में 24 आवर्स थे अपनी बॉडी के अंदर वापस जाने के लिए, जिसमें से कुछ घंटे ऑलरेडी निकल चुके थे। मिली बॉयज बाथरूम में लिखे हुए कुछ रूड कमेंट्स को देखती है और अपने बारे में लिखी हुई एक राइटिंग को मिटा देती है। तभी एक लड़का वहां पर आता है जो कि मिली को कई दिनों से बुली कर रहा था। अब मिली अपनी नई माचो बॉडी के चलते उसे हवा में उठा देती है। उस लड़के को वो बुचर लगता है जिससे उसकी पैंट गीली हो जाती है। दूसरी तरफ बुचर अब वुड शॉप क्लास में जाकर बजिंग सॉ मशीन को ऑन करता है। वो मिस्टर बर्नार्डी पर स्क्रू ड्राइवर से हमला कर देता है। उनकी बॉडी को सॉ मशीन में डालकर बीच से काट देता है, विच वॉज वेरी डेंजरस. अब पुलिस को स्कूल में बुचर की साइटिंग की न्यूज मिलती है तो वो चेक करने के लिए आ जाते हैं। यहाँ पर बुचर नायला, जॉश और मिली को देखता है और चिल्लाकर पुलिस को बुला लेता है। पुलिस मिली को बुचर समझकर उसका पीछा करने लगती है, जहाँ पर अब ये तीनों स्कूल से बाहर भाग जाते हैं। जॉश के कार में ये तीनों अब भागने लगते हैं, जिसका पीछा शार्लिन करने लगती है। उसे वायरलेस में बुचर का एक मैसेज मिल गया था कि वो वहां पर भाग चुका है। ये तीनों एक मॉल के अंदर चले जाते हैं, जहां पर मिली की मां उससे काफी गहरी गहरी बातें करती है और वहां से वो शार्लिन को चकमा देकर निकल जाते हैं। अब स्कूल का official home coming dance cancel हो गया था। अब यहाँ पर बुचर एक चालाकी करता है और वो स्कूल के सभी लोगों को एक ओल्ड मिल में होम कमिंग पार्टी करने का सजेशन देता है, जिसको सब पसंद करते हैं। यहाँ पर बुचर फुटबॉल टीम के साथ एंजॉय कर रहा था, जहाँ पर मिली का क्रश बुकर भी था। बुचर अब उसे मारने के लिए उसे सिड्यूस करके अकेले में ले जाता है। अब फुटबॉल टीम के लाइव इंस्टा फीड से जॉश को ये पता चलता है कि वो कहाँ पर है और ये तीनों उसी तरफ निकल जाते हैं। यहाँ पर मिली बुचर और बुकर दोनों पर ही हमला करके उनको बेहोश कर देती है। अगले ही सीन में हम बुकर और बुचर को जॉश के घर पर देखते हैं, जहां पर बुचर चेयर से बंधा हुआ था। होश आने पर मिली बुकर को सारी स्टोरी एक्सप्लेन करती है और उसको यकीन दिलाने के लिए एक पोअम भी सुनाती है, जिसे उसने कुछ दिन पहले बुकर के लॉकर रूम में रख दिया था। उसने उस पोअम को एनोनिमसली लिखा था, एज उसके अंदर डायरेक्टली ये बात कहने की हिम्मत नहीं थी। बुकर इस चीज से कन्विंस हो जाता है और वो भी मिशन रीस्विच में शामिल हो जाता है। अब बुकर, नाइला और मिली पुलिस स्टेशन की तरफ जाते हैं, जहां पर एविडेंस सेक्शन में लाडोला डैगर था। स्टेशन पर जाकर नाइला झूठ बोलती है कि बुचर ने स्टेशन के सामने जॉश और मिली को किडनैप कर लिया है और वो उन्हें लेकर कार में भाग रहा है। शार्लिन को स्टेशन से बाहर भेजकर अब वो डैगर को चुराने लगती है। उधर कार में बुकर एडमिट करता है कि उसको भी मिली पर हमेशा से क्रश था, उसमें भी कभी हिम्मत नहीं थी ये बात कहने की। ये दोनों अब किस करने जाते हैं, बट लेटर ऑन वो रियलाइज करते हैं कि serial killer की बॉडी में ये करना कंफर्टेबल नहीं होगा, but still they do a kiss.
देख रहे हो सच्चे प्यार को। खैर, दूसरी तरफ जॉश के घर में अब उसकी मॉम आती है और बुचर को चेयर से बंधा हुआ देखकर जॉश पर चिल्लाने लगती है, क्योंकि वो बेसिकली मिली की बॉडी को देख रही थी। जब वो उसे छुड़ाने जाती है तब तक बुचर ने अपनी रस्सियों को काट लिया था। वो चाकू से जॉश और उसकी मॉम पर हमला करने आता है। ये दोनों भागकर अपने बेडरूम में छुप जाते हैं, जहां पर कोशिश करने पर भी बुचर डोर नहीं खोल पाता और वो ये सोचता है कि ये बॉडी किसी काम की नहीं है। बुचर अब मिली का पीछा करते करते पुलिस स्टेशन में आ जाता है, जहां पर शार्लिन नायला पर गन तान कर खड़ी हुई थी। शार्लिन को नायला पर भरोसा नहीं था क्योंकि उसने नायला को बुचर के साथ कार में भागते हुए देखा था। अब मिली वहां पर आती है, जिस पर शार्लिन बुचर समझकर गोली चलाने लगती है। यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, जिसके चलते बुचर डैगर लेकर भाग जाता है। मिली शार्लिन को उसके ही जेल में बंद करके सॉरी कह के भाग जाती है। दूसरी तरफ ओल्ड मिल में डांस पार्टी अब जोरों शोरों पर थी और वहां पर बुचर तीन फुटबॉल प्लेयर्स को सिड्यूस करके उन्हें अकेले में ले जाता है। अब जब प्लेयर्स एंजॉय करने के लिए आगे बढ़ते हैं तब वो एक प्लेयर का गला काट देता है, दूसरे के सर पर बॉटल मारता है और तीसरे को सौ मशीन से मार डालता है। और यहाँ पर जो दिन चल रहा था वो था Friday the thirteenth. You see what they did here. और ये जो मूवीज के अंदर सबलिमिनल मैसेजेस होते हैं ना, ये मुझे बहुत ही अच्छे लगते हैं एंड मैं अपनी वीडियोस के अंदर भी ये छोटे छोटे मैसेजेस देने की कोशिश करता रहता हूँ। And a huge shout out to all those people जो कि इस चीज को समझ जाते हैं। मिली एंड गैंग भी ओल्ड मिल की तरफ जाते हैं, जहां पर बुकर अपने वॉच में ट्वेल्व ओ क्लॉक का एक अलार्म सेट कर देता है। बारह बजने के लिए अब सिर्फ तेरह मिनट ही बचे थे और उससे पहले ही उनको रीस्विच करना था, वरना स्विच वो परमानेंट हो जाता। अब सभी लोग बुचर को ढूंढने लगते हैं, पर जैसे ही बुचर इनको देखता है वो भागने लगता है। नायला एंड जॉश फाइनली उसे पकड़ लेते हैं, उससे डैगर भी छीनते हैं, पर जैसे ही मिली उसकी बॉडी के अंदर डैगर मारने जाती है, वॉच का अलार्म बजने लगता है, क्योंकि वो कह रहा था कि टाइम is up. इस पर बुचर जोर जोर से हंसने लगता है जैसे कि वो जीत गया हो। पर तभी मिली को बुकर की एक बात याद आती है, जहां पर उसने ये कहा था कि वो हमेशा अपनी वॉच को पांच मिनट आगे रखता है ताकि हर जगह वो टाइम से जा सके। अब वो फाइनली बुचर पर लड़ोला डैगर डाल देती है और उनकी बॉडी के अंदर जो सोल होती है वो फिर से स्विच हो जाती है। तभी पुलिस भी वहां पर आ जाती है और बुचर पर गोली चला देती है। इस बार उसे गोली लगती है और वो बेहोश हो जाता है। मिली ने अपने फ्रेंड्स की हेल्प से अपनी बॉडी को वापस पा लिया था, जिसके लिए वो उनको thanks कहती है और अब फाइनली वो बुकर के साथ में अपनी फर्स्ट रोमांटिक किस शेयर करती है। बुचर को पैरामेडिक्स एम्बुलेंस में ले जाया जाता है, जहां पर उसका हार्ट रेट कम होते होते फ्लैट होने लगता है। मीनवाइल मिली अब अपने घर में जाती है, जहां पर उसकी मां और शार्लिन उसे कंफर्ट दे रहे थे। मिली को अब एक आवाज सुनाई देती है और वो बुचर का काम था। यहाँ पर वो अभी भी जिंदा था और इन तीनों लेडीज पर हमला करने लगता है। शार्लिन उस पर गोली चलाने जाती है, पर बुचर ने पहले से ही सारी बुलेट्स को निकाल दिया था। हम्म, नॉटी बॉय। वो मिली की माँ और शार्लिन पर हमला करने के बाद में मिली को टॉन्ट करता है कि उसकी बॉडी बहुत ही वीक है और वो उसकी बॉडी के बारे में सब कुछ जानता है। मिली भी अब उससे ये कहती है कि उसको भी उसकी बॉडी की एक वीकनेस मालूम है और अब वो उसके टेस्टिकल्स पर जोर से किक मारती है, जिससे वो दर्द में तड़पने लगता है।
फौरन ही मिली एक टूटे हुए वुडन पीस को उसकी पीठ पर घुसा देती है और उसे जोर से किक मार के बुचर की बॉडी के आर पार कर देती है, जिससे बुचर वहीं ऑन the spot मारा जाता है। और यहाँ पर फाइनली मिली अपने डर पर काबू पा लेती है और बूम, फिल्म यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी फिल्म Freaky की स्टोरी। यहाँ पर मिली अपनी बॉडी में कंफर्टेबल नहीं थी, वो अपने डैड की डेथ के ट्रॉमा से गुजर रही थी, उसकी माँ भी अपने ग्रीफ में थी और स्कूल गर्ल्स भी उसको बुली कर रही थी एंड ऑब्वियसली बॉयज भी उसको रिजेक्ट कर रहे थे। जब उसकी बॉडी के अंदर की सोल स्वैप हो जाती है, वो अचानक से ही स्ट्रेंथ को फील करती है। वो अपने खोए हुए कॉन्फिडेंस को वापस ले आती है, उसको बुली करने वाले लड़के को सबक सिखाती है एंड फाइनली अपने क्रश से अपनी फीलिंग्स को शेयर करती है। यहाँ पर फिल्म का मेन फोकस यही है कि आपको अपनी मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ दोनों पर कॉन्स्टेंटली अपग्रेड करते रहना चाहिए। फिल्म के अंदर लडोला डैगर जो था उसके अंदर हॉरर का टच है, कॉमेडी सीन्स बहुत सारे हैं और थ्रिलर तो ये ऑब्वियसली है ही, क्योंकि यहाँ पर एक serial killer को दिखाया गया है, तो इसको हम कॉमेडी, थ्रिलर और horror film कह सकते हैं। तो इमोशनल स्टेबिलिटी से आपकी सेल्फ एस्टीम बढ़ेगी, जिससे आप कॉन्फिडेंट फील करोगे, जो लाइफ को फेस करने में आपकी मदद करेगा। एंड में मिली बुचर को इसलिए ही मार पाई क्योंकि वो कॉन्फिडेंट थी। बॉडी स्वैप पर यहाँ पर काफी सारी फिल्म्स आई हैं, जैसे कि Freaky Friday, Switch, the Change Up, Big, thirteen going on thirty etcetera. पर ये सब क्लासिक कॉमेडी फिल्म्स थीं। ये first slasher horror body swap film है जहां पर फनी मोमेंट्स के साथ साथ में आपको थोड़ा हॉरर भी मिलेगा। तो दोस्तों ये थी फिल्म Freaky की एक्सप्लेनेशन और यहाँ पर इस फिल्म को काफी सारे लोग पसंद कर रहे हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जरूर जाना और कमेंट भी जरूर कर देना। तो मैं आप सबको मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।